अध्याए 20 सब्ता के पहले दिन मरियम मगदलीनी भूर को अंधेरा रहते ही कबर पर आये और पत्थर को कबर से हटावा लेगा तब वो दोड़ी और शमौन पत्थर और उस दूसरे चेले के पास जिससे येशु प्रेम रखता था आकर कहा वे प्रभु को कबर में से निकाल ले गए हैं और हम नहीं जानते कि उसे कहा रख दिया है तब पत्रस और वो दूसरा चेला निकल कर कबर की ओर चले और दोनों साथ साथ दोड़ रहे थे परंतु दूसरा चेला पत्रस से आगे बढ़कर कबर पर पहले पहुँचा और छुपकर कपड़े पड़े देखे तो भी वो भीतर ना गया तब शमान पत्रस उसके पीछे पीछे पहुचा और कबर के भीतर गया और कपड़े पड़े देखे और वो अंगोचा जो उसके सिर से बधा हुआ था, कपड़ों के साथ पड़ा हुआ नहीं, परन्तो अलग एक जगेला पीटा हुआ देखा, तब दूसरा चेला भी जो कबर पर पहले पहुचा था पीतर गया और देखकर विश्वास किया भी तो अद्थक पवित्र शास्त्र की वो बात ना समझते थे कि उसे मरे हुए मैंसे जीटना होगा तब ये जेले अपने घर लाट गए परंतो मरियम रोती हुई कबर के पास ही बाहर खड़ी रही और रोते र ये शू की लोत पड़ी थी एक को सिराने और दूसरी को पैताने बैठे देखा उन्होंने उससे कहा हेनारी तू क्यों रोती है उसने उनसे कहा वे मेरे प्रबो को डाले गए और मैं नहीं जानती कि उसे उसे कहा रखा है ये कहकर वो पीछे भिरी और यिशू को खड़े देखा और ना पैचाना कि ये यिशू है यिशू ने उससे कहा ये नारी तू क्यों रोती है किसको ढूंडती है उसने माली समझकर उससे कहा हे महाराज ये तू ने उससे उठा लिया है तुम इससे कहे कि उससे कहा रखा है और मैं उससे ले जाओंगे ये शू ने उससे कहा मर्याम उसने पीछे भेकर उससे इबरानी में कहा रबो ने अरतार थे गुरू ये शू ने उससे कहा मुझे मत चू क्योंकि मैं अब तक पिता के पास उपर नहीं गया परंतु मेरे भाईयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास उपर जाता हूँ मरियम मगर लीनी ने जाकर चेलू को बताया कि मैंने प्रभू को देखा और उसने मुझसे ये बाते कही उसी दिन जो सब्ता का पहला दिन था संध्या के समय जब वहां के द्वार जहां चेहले थे यहूदियों के डर के मारे बंद थे तब येशु आया और बीच में खड़ा होकर उनसे कहा तुम्हे शानती मिले और ये कहकर उसने अपना हाथ और अपना पंजर उनको दिखाए तब चेहले प्रभू को देख कर आरंधित हुए येशु ने फिर उनसे कहा तुम्हे शानती मिले जैसे पिता ने मुझे बेजा है वैसे ही मैं भी तुम्हें भेजता हूँ ये कहकर उसने उन पर फूखा और उनसे कहा पवित्र आत्मा लो जिनके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किये गए हैं जिनके तुम रखो वे रखे गए हैं परंतो बारहों में से एक वित्ती अर्थार्थ ठोमा जो दिदुमुस कहलाता है जब येशु आया तो उनके साथ ना था जब और चेले उससे कहने लगे के हमने प्रभु को देखा है तब उसने उनसे कहा जब तक मैं उसके हाथों में कीलो के छेद ना देख लूँ और कीलो के छेदों में अपनी उंगली ना डालूं और उसके पंजर में अपना हाथ ना डालूं तब तक मैं प्रतिती नहीं करूँगा आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे धोमा उनके साथ था और दौार बंद थे तब यिशू ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा तुम्हें शान्ती मिले तब उसने धोमा से कहा अपनी उंगली यहां लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल और अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो ये सुन थोमा ने उत्तर दिया हे प्रभू हे मेरे परमेश्वर येशू ने उससे कहा तुने तो मुझे देखकर विश्वास किया है धन्य वे हैं जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया येशू ने और भी बहुत चिन चेलों के सामने दिखाए जो इस पुस्तक में लिखे नहीं गए परन्तु ये इसलिए लिखे गए है कि तुम विश्वास करो कि येशू ही परमेश्वर का पुत्र मसी है और विश्वास करके उसके नाम से जीवन पाओ